Hello viewers, welcome back to my channel, कैसे हैं आप सब, उमीद करती हूँ आप सभी सेहत, मंद और परसन होगे आज मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ अपने कुछ रंग मंच के कुर्ते शेयर कर रहे हूँ ये कुर्चे मैंने कुछ महीने पहले खरी दे थे, तब पैंटलोन में कोई सेल नहीं चल रही थी, पर अभी पैंटलोन में सेल चल रही है और वैसे मैं M-Size के कुर्टे पहनती हूँ पर मुझे रंग-मंच में L-Size के कुर्टे लेते हूँ क्योंकि मैं बहुत fit कुर्टे नहीं पहनती हूँ तो ये सभी कुर्टे जो हैं वो L-Size के हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का रंग-मंच का कुर्टा हो फास्ट है ये ये लिनेन का कुर्ता है ओफ वाइट कलर का कुर्ता है एल साइस का कुर्ता है रंग मंच का ये नी लेंद का कुर्ता है स्ट्रेट कुर्ता है और इसमें देखिए नेक में इसका राउंड नेक है और यहां पर छोटा सा वी कट दिया हुआ है और इसमें neckline में देखी किती खुबसूरत embroidery है यह पूरी green color से और navy blue color से पूरी neckline में खुबसूरत सी embroidery की हुई है नीचे कुरता पूरा plane है, side slit दी हुई है कुरते में, back में कुरता पूरा plane है 3-4 sleeves है इसकी और sleeves में इस तरह की embroidery है, गंबूरे जैसे बने हैं और सामने यह back stitch जैसी blue और green color से आगे पीछे दोनों दरफ sleeves में embroidery है इस कुरते को आप pant के साथ, plazo के साथ, सलवार के साथ, किसी के साथ भी wear कर सकते हैं इस कुरते को पहन के मैंने इसकी बगल में clip लगा दूँगी, तो उससे आप देख लेंगे, इस कुरते को मैंने जो clip लगाई है, उसमें मैंने इसको अपने green color के पट्याला सलवार के साथ और दुपट्टे के साथ wear किया है तो आप उसमें देख लेंगे कि कैसा लगेगा पहन के ये कुरता, बहुत अच्छा लगता है, ये कुरता मैं wear कर चुकी हूँ और ये wash हो चुका है तो first था ये linen का कुरता second है ये, ये maroon और orange color का printed कुरता है, इस तरह का print है, इसमें बहुत संदर print है flowers बने है, leaves बनी है, round neck है इसका और इसमें neck में ये देखिए, denim का blue color का navy blue color का कपड़ा लगा और इसमें ये machine embroidery की हूई है सामने, square जैसा बना है, सामने और इसमें ये फूरी machine embroidery है calf length का कुरता है, straight कुरता है, side slit दी हुई है और नीचे की तरफ कुरते में, ये denim की कपड़े की पट्टी लगी है, ये कुरते के आगे भी है, ये कुरते के पीछे तरफ भी लगी है 3-4 sleeves है, sleeves में ये पूरी blue color की denim की है, और सामने ये जो कुरते का print है, पुरा उसका ये पट्टी लगी है, आगे पीछे तोन उठा बैक में कुरती पूरी प्लेक ऐसी तरह है कि ये printed और नीचे ये पट्टी लगी है, ये कुरता भी मैं वियर गड़ चुकी हूँ, ये wash हो चुका है, बहुत अच्छा है इसका cotton, pure cotton है, और ये देखिए कुरते में ऐसे इस तरह से self-check जैसे बने हुए, प्रिंट है और उसम ये self-check जैसे बने हुए, दिख रहा होगा आपको ये यहां से, neck के पास से, बहुत अच्छा लगता है इस कुरते को अभी आप पैंट के साथ, प्लाजो के साथ, लेगिंग के साथ, किसी के साथ भी वेयर कर सकते हैं, इसको मैंने अपने navy blue color के प्लाजो और दो पट्टे के साथ, वीडियो में, थार्ड है ये, ये फिर ओजी कलर का कुरता है, इसमें भी देखिए, प्योर कॉर्टन का कुर्टा है, बहुत अच्छा कॉर्टन है, सभी के कॉर्टन बहुत अच्छे हैं, ये देखिए, इसमें इस तरह से ये, चेक जैसा बना हुए, कपड़े में, पूरे कुर्टे में इस तरह से, स्टैंड कॉलर है इसमें, कॉलर में यहाँ पर ब्लू कलर का कपड़ा लगा है, जिसमें फिरोजी कलर से और वाइट कलर से बैक इस्टिस से अब्रोइटर की गई है, ये नेक में है, बैक में भी है नेक में, और नीचे यहाँ पर बटन प button लगी है और button के दोनों तरफ button button पटी के दोनों तरफ white color से blue color से ँसमें अम्रोइट 맛있 तरह से, बहुत सुन्दर अम्रोइट्रिव है, नील एंद का कुरता है, three-four sleeves है, sleeves में सामने white color की piping लगी है, आगे पीछे दोनों तरफ, side slit दी होई h नीचे सामने तरफ कुर्ती में जैसे नेक में ब्लू कलर का कपड़ा लगा है वो लगा है और ये वाइट कलर के उसके उपर पाइपिंग लगे है इस सिर्फ कुर्ते में सामने की तरफ लगा हुआ है बैक में कुर्ता पूरा प्लेन है नीचे भी इस कुर्ते को भी आप पैंड के साथ, प्लाजो के साथ, सलवार के साथ, किसी के साथ भी बेयर कर सकते हैं सभी कुर्ते L size के हैं क्योंकि रंग मंच का मुझे L size लगता है यह 3 कुर्थी थी, last है यह यह ओफ वाइट कलर की कुर्ती है एल साइस की कुर्ती है रंगमंच की इसमें राउंड नेक है यहाँ चोटा सबी कड़ दिया हुआ है और नेक में यह सामने की तरफ पूरी लेस लगी हुई है और पूरा कुर्ते में इसी देखे यह वाइट कलर से प्रिंट है फ्लावर बने हैं, केरी जैसी बनी है लीप्स बनी है पूरी कुर्ती में इस तरह का प्रिंट है यह भी काप लेंद की कुर्ती है स्ट्रेट कुर्ती है साइट स्लिटती हुई है इसमें पैक में कुर्ती पूरी प्लेन है और सामने की तरफ पूर्ती में नीचे इस तरह से लेज लगे हुई है वाइट कलर की 3-4 स्लीव्स हैं स्लीव्स में जैसे पूरते के नीचे लेज लगी है executed Serhata नीचे लीज लगी ती उस तरह की लेज लगी है यह स्लीव्स में आगे भी लगी आपके पभी देएं यह काफलेंद की कुर्ति है तो इसको आप पैंड के साथ प्लाजों के साथ लेगिंग के साथ किसी के साथ भीएर कर सकते हैं इस कुर्ति को मैंने अपने फैव इंडिया के सल्वार के साथ वियर किया है और रेड कलर के मैरून रेड कलर के दुपट्टे के साथ सभी कुर्तिया वियर करके मैं उसकी साइड में क्लिप लगा दूंगी तो उससे आपको लुक समझ में आ जाएगा कि यह पहनने के बाद कैसी रहती है सभी कुर्टियां बहुत अच्छी हैं सभी इस कुर्टी को छोड़के सभी कुर्टियां वाश हो चुकी है और सब का कॉर्टन बहुत अच्छा है यह कुर्टिया भी मैंने वेयर किये पहली बार भी वीडियो में वेयर किये और इसको मैंने भी वाश नहीं किया है सबका पॉर्टन बहुत अच्छा है तो वियोस ये था मेरा आज का रंग मंच का कुर्टा हॉल उमीद करती हूँ कि मैंने जो भी कुर्टे खरीदे हो आपको पसंद आए होगे और ये वीडियो भी आपको अच्छा लगा होगा और अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार